जैसे हमने पहले घटाया था साथ अंकों की संख्याओं को अच्छाओं की संख्याओं को वैसी ही यहाँ पर भी घटा करके क्या करना है इन संख्याओं के जो उतर आएगा उसे यहाँ पर लिखना है अब तुम पांच से अधिक अंकों की कुछ संख्याओं बनाओ दो दो चोटी संभ्या को घटाओ भी ऐसी संभ्यां की संभ्या सेद, अफने साथियों से पूछो कि कितंग bossy, कि सवल बनात हैं, अरे वा, सवाल बनाने के बाद, तुम्हें लगता है कि जल्दी से पता चल जाएगा कि सवाल सही बना है या गलत, यहां हम तुम्हें एक ऐसा तरीका बता रहे हैं जिससे तुम खुद अपने बनाए सवाल को जाँच कर सकते हो आओ इस तरीके को एक सवाल हर करके समझते हैं क्या तरीका है जिससे हम अपना जो उत्तर है वो सही आया है कि नहीं वो हम जान सकते हैं तो यहां पे एक जोड़ दिया हुआ है। इकाई दाई सहक्रा 1010 दस घालता की संख्या है। मतलब की पांच अंकों की संख्या है। तो 8 धन 7 बराबर 15, 15 के 5 हसिल में आई 1। एक धन 9 बराबर 10, 10 के सुन ने हासिल में आई 1। तीन धन एक ब्राबर चार, धन तीन ब्राबर साथ, पांस धन चैन ब्राबर ग्यारा की एक हसिल मैंई एक, दो धन एक ब्राबर तीन, धन साथ ब्राबर दस, ये हो गई हमारी उत्तर, योगफल आया कितना? आप इसमें से क्या करना है इन दोनों में से कोई भी एक संख्या को जो उत्तर आया है उसमें से इन दोनों में से जो प्रस्म दिया हुआ है जो जो संख्या को जोड़ना था उसमें से एक संख्या को लेते हैं हम और उसे जो उत्तर आया है उससे घटा लेते हैं तो हमें दूसरी संख्या मिल जाएगी और जो दूसरी संख्या आई होगी वही उसी से हमें पता चलेगा कि हमने जो योगफल निकाला है वो सही है अगर दूसरी संख्या नहीं आती तो हमारा जो योगफल है वो गलत हो जाएगा तो योगफल आया है उससे हम एक संख्या को घटाते हैं 15 में 8 गया तो कितना बचा 7 यह हो गया 9 9 में 0 गया तो 9 साथ में तीन गया तो यह हो गया त्सवास क्लिए सद्कूल में जलाज में एक एक मतलब कि 11 11 में 5 तो शचैस यह यहओ गया 9 9 में दो गया तो साथ और यह हो गया 0 0 Windows गया वे तो जीरू है ना इहा कितना 21 Cathedral हजाध सर यकाध div 7600 एक स्रीते ह moet आदे से 4370, है तुक्ता हमारा उत्तर सही थी है दो संख्याओं के योगफर से कोई भी एक संख्य गहताने पर दूसरी संख्या मिल जाती है अब इस तरीके से हम अपने बनाए हुई सवालों को जाज करते हैं इबारती प्रशना मितलब की एक्सरसाइज अब एक्सरसाइज देखते हैं क्या दिया हुआ है पहला प्रशना है एक वैपारी ने अपने बैंक के खाते में पहले वर्स हमें कुल 12,620,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, दूसरे वर्से की जमा रासी को जोड़ना है तो इससे हमें उसकी कितने दो वर्स में कितने रूपे उसने जमा किये उस वो हमें पता चल जाएगा एक वैपारी ने कितने रूपे जमा किये वो हमें पता चल जाएगा देखते हैं पहला वर्स पहला वर्स में कितना जमा किया ह पहला कोशन है रासी कितनी है 13,89,802 रुपया और दूसरे वर्स में 12,18,625 रुपया दूनों को हम जोड़ेंगे तो हमें दू वर्सो की कूल रासी हमें पते चल जाएगी कि इतने अक्तरासी उसने जम्मा किया दोनों वर्सो में तेर बारा लाग 18628 पांच में दो जोड़ेंगे जो कितना है साथ साथ दो में जो जोड़ेंगे तो दो आठ में छे जोड़ेंगे जो कितना है है चोड़ा कि चार हासिल में एक आठ धन एक वरवर नौ नौ बराबर अथारगा की आठ हासिल में एक 7 एकाट 9 तीन दू पाँच एक और एक दू एक आई दही सेकड़ा हजा दस लाग दस लाग पचीस लाग अन्ठानबे हजा चार सो सत्ताइस रुपिये उसने फूल जमा किये दो वर्सों में उस वेपारी ने पचीस लाग अन्ठानवे हजा चार सो सत्ताइस रुपिये उसने जमा किये जोड़ देना था वैसी ही अब दूसरा कुशन है छय हंको की सबसे बड़ी संख्या और साथ हंको की सबसे चोटी संख्याओं का योग फल बहुत देखते हैं कि छय हंको की सबसे चोटी संख्या क्या होगी ए बड़ी संख्याओं की और साथ हंको की सबसे बड़ी संख्याओं क्या होगी बड़ी संख्या मतलब की नौ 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 एक दो तीन चार पांट छे इकाई दही सेकड़ा हजाद असल लाख नौ लाख निन्याद्वे हजार नौ सो निन्याद्वे साथ अंकों की सबसे छोटी संख्या एक तुन्ट तीन चार पांट छे साथ एक आई दही शेकड़ा हजाद अनल लाख दस लाख दस लाग है नहीं साथ हंकों के सबसे शोटी संख्या क्या होगी दस लाग और चैनल को सबसे चोटी संख्या का योगफल बताना है अब इन दोनों का हमें योगफल बताना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, साथ एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, जोननों संक्या को यह फ़ल, नौ में 0 जड़ेंगे तो नौ, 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 9, 1, इकाई दहाई सेक्रा 12,0010,009,9999 जड़ेंगे तो कितना है योगफल आ गया है यही क्या है हमारा दो सात अंकों की सबसे छोटी संख्या और 6 अंकों की सबसे बड़ी संख्या का योगफल क्या है दूसरा संख्या है तीसरा प्रशन है एक सहर की जन संख्या 6,52,561 तो बताओ कि दोनों सहरों की कुल जन संख्या क्या होगी इन दोनों संख्याओं को हमें क्या करना है जोड देना है एक सहर की संख्या को दूसरी सहर की जन संख्या से जोड़ेंगे तो हमें कुल जन संख्या हमें दोनों सहरों की पता चल जाएगा अब देखते हैं दूसरी चौथा कुशन क्या कह रहा है किसी राज्य की प्रात्मिक सालाओं में 4,32,795 बच्चे पुर्व माध्युमिक सालाओं में 2,99,890 बच्चे और हाई स्कूल में 2,9,372 बच्चे पढ़ रहे हैं बताओ उस राज्य की सालाओं में कुल कितने बच्चे पढ़ रहे हैं तो प्रात्मिक सालाओं पुर्व माध्युमिक सालाओं और हाई स्कूल में जितने भी बच्चे हैं दिये हुए हैं उन्हें हमें एक साथ जोड़ देना है कितनी है चार लाग तिरपन हजार पांच सो बहत्तर है इसमें से दो लाग पचीस हजार आजसो साथ सो असी जो है वो क्या है पूरिस पूरुस है तो महिलाओं के संख्या ज्याद करो अब सहर में महिलाओं पूरिसों के दोनों के एक साथ संख्या कितनी दिवी है चार लाग तिरपन हजार पांच सो बहत्तर जिसमें से दो लाग पचीस हजार आजसो असी जो है पूरुस है तो महिलाओं को ग्याद करने के लिए हमें कुल में पूरुसों की संख्याओं को घट चार लाख तीरपन हजार पांस सो बहत्तर जिसमें पुरुष की संख्या है 2,25,780 हमें क्या करना है महिलाओं की संख्या निकालनी है क्या होगी तो हमें क्या करना पड़ेगा जनसंक्या में पुरुष जितने पुरुष से उसको घटा देंगे तो हमें महिलाओं की संख्या पता चल जाएगी महिलाओं कितनी है उसको पता चल जाएगा 2,25,780 हमें 2 में 0 गया तो 2 7 में 17 में 8 गया तो 9 8,9,10,12,24,25,7 9 ये हो गया 4 14 में 7 गया तो 7 ये हो गया 2 12 में 5 गया तो 7 ये हो गया 4 4 में 2 गया तो 2 4 में 2 गया तो 2 21,23,10,000 लाग 2,27,792 2,27,792 ये हो गयी महिलाओं किस्ट 2,27,792 महिलाओं किसंख्या में बता चल जी ये हो गया हमारा उत्तर दिख सोरा कोशन है 2 संख्या का योगफल 2,30,560 है जिसमें उसमें से 1 संख्या 92,640 है तो दूसरी संख्या क्या होगी हमें योगफल में से पहली संख्या को घटा देंगे तो हमें दूसरी संख्या पता चल जाएगी किसी चुनाव में 3 उमिद्वार थे पहले उमिद्वार को 2,88,562 और दूसरी उमिद्वार को 1,99,72 मत मिले यदि कुल 8,15,624 मत डाले गए तो बताओ तीसरी उमिद्वार को कितने मत मिले हमें क्या करना है उल दिया हुआ है और पहले उमिद्वार को और दूसरी उमिद्वार को जो मत मिले हैं उसकी संख्या दे हुए तो हम क्या करेंगे पहले पहले उमिद्वार और दूसरी उमिद्वार की मतों को जोडेंगे और उन दोनों को जोडने पर जो मिलेगा उसे हमें कुल में से घटाना है, कुल मत में से हमें घटाना पड़ेगा और फिर घटा करके हमें तीसरे उम्मिद्वार का मत हमें पतर चल जाएगा रवी ने एक मकान में 6,80,000 रुपय में और राकेश के दूसरा मकान 5,50,000 रुपय में खरीदा तो बताओं उन दोनों की मकानों की कुल कीमत क्या होगी दोनों की मकानों की कीमतों को रवी के मकान की कीमत और राकेश की दुकान की कीमत को हमें क्या करना है दूसरा मकान मतलब की राकेश के दूसरा मकान है उसकी कीमत को दोनों को घटाएगा जोर देंगे तो हमें दोनों की कुल कीमत हमें पतर चलेगी चार उंकों की सबसे छोटी संख्या और तीन उंकों की सबसे बड़ी संख्या का अंतर बता नौवा है चार उंकों की सबसे छोटी संख्या जोटी संख्या क्या होगी एक दू तीन चार एक जाए हजार खेकिन और तीन अंको की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी एक दूटी नौसो निनियानवे और एक हजा चार उंकों के सबसे चोटी संख्या एक हजा तीन उंकों के सबसे बड़ी संख्या क्या होगी नौसो निनियानवे है ना तो हमें क्या करना है इन दोनों संख्याओं को घटाना है अंतर बड़ी संख्या का अंतर बताओ अंतर पताएंगे क्या चार अंकों के सबसे बड़ी संख्या में तीन अंकों के सबसे छोटी संख्या को घटा करके हमें इनका अंतर देखना है करें। दस में से ना गया तो इतना बचा एक। यह वीड़ी ना दस था इस हो दिया थो नौ में से 9 गया थो जीरो और यह व्या दस नौ में से नौ गया थो 0 यह हो गया 0 0 में से 0 हो गया तो 0 कितना है एक कितना है उत्तर हमारा एक 10,000 में से 990 घटाएंगे तो कितना मिलेगा हमें सिर्फ एक छे अंको की दसवा कोशन है छे अंको की सबसे छोटी संख्या से एक घटाने पर कितने अंको की संख्या मिलेगी जिवा संख्या कितनी होगी वो में बताना है छे अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होगी एक दू तीन चार पांच छे एक आई धाई सेकड़ा जादस लाग एक लाग अब यह हो गई कि एक लाग सबसे छोटी संख्या इसमें से हमें क्या गटाने के लिपल रहा है एक घटाने पर एक गाटाने 10 में से 1 गया तो 9, 9 में से 0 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 गया तो 9, और 0 में से 0 गया तो 0, 1, 2, 3, 4, 5, 21,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 क्या मिली हमें 9999 अब दो ऐसी संख्या लिखो जिनको जोडने पर 9870 मिले वो दो संख्या क्या होगी जिसको जोडने पर हमें 9870 मिले तो हम 9870 से चोटी कोई एक संख्या ले लेते हैं जो इससे चोटी हो उससे हम क्या करेंगे जो संख्या लेंगे उसे हम 9876 से खटा देंगे तो हमें दूसरी संख्या मिल जाएगी वैसी ही पहली और दूसरी संख्या हमें मिल जाएगी ग्यारवा कर संख्या दे हुई है जो योगफल का संख्या मिलेगा क्या है अन्धानवे llei संहार्ष सियाट्तर जो योगफर से मिलेगा तो एक संख्या क्या मिले हैं तो एक संख्या क्या मिले हैं नवी हजार है तो एक संख्या के लिए 99,000 को खटाएंगे 9,876 है तो पहली संख्या हम क्या लिए 9,876 में हम 9,000 को खटाएंगे तो कित्ता मिलेगा वह हमारे दूसरी संख्या होगी यह होगी पहली संख्या और यह हम कैसे मिला हमें 9,876 से कम है तो यह हो गई पहली संख्या अब दूसरी संख्या को पाने के लिए इस संख्या को इस संख्या से घटाएंगे 6 में 0 गया तो 6, 7 में 0 गया तो 7, 8 में 0 गया तो 8, 9 में 9 गया तो 0, दूसरी संख्या हमें क्या मिले 8,876 यह हो गई दूसरी अब हम जो 2 संख्या मिली है पहली हो दुस्य संख्या अगर यह जोनने पर हमें यह 8776 मिल जाती है तो 9876 मिल जाती है तो हमारी जो 2 संक्या वो सही है 0 में 0 में 6 जोड़ेंगे कि इतना हैगा 6 0 में 7 जोड़ेंगे तो 7 0 में 8 जोड़ेंगे तो 8 9 तो हमें जीरो जोड़ेंगे तो नौ 9,876 आ गया तो हमें दो संख्या मिल गई क्या पहली संख्या 9,000 अब दुसीर संख्या 8,876 पांच अंको वाली दो संख्या लिखो जिनका योगफल इस प्रकार से बनाना है कि दो अंको की संख्या था इसमें इसमें 20 संख्या थी अब इसमें भी दो संख्या लेकिए नोब 5 अंको वाली ये 4 अंको वाली थे जो तो इसे कम वाली एक संख्या हमें दोननी है और उस संख्या को इस संख्या से घटाएंगी योगफल से तो हमें पहली और उसी संख्या दोनों मिल जाएगी